हेलो दोस्तों, मैं हूं आलम, आप देख रहे हैं Alam Information चैनल को। दोस्तों आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं स्टॉक मार्केटिंग में काम करने का सही तरीका। अगर आप नए हैं, स्टॉक मार्केटिंग के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, तो आपको हम इंफॉर्मेशन देंगे और गाइड करेंगे कि आपको शुरुआत में स्टॉक मार्केटिंग में किस तरीके से काम करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले आप जब भी स्टॉक मार्केटिंग को आप स्टार्ट करें तो आप एक कोई बढ़िया कंपनी में आप अपना डीमेट अकाउंट बनाइए। डीमेट अकाउंट जैसे कि एंजल वन हो गया, ICICI demat account हो गया, बहुत सारा कंपनी है, लेकिन इस सब कंपनी में जो है आपका ब्रोकरेज चार्ज बहुत ज़्यादा ले लेता है और आपको जो है ना, आपको जो कमाते हैं ब्रोकरेज चार्ज में ही आपको ख़त्म हो जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आप जो है एक ऐसा कंपनी खोजें जो कंपनी आपसे ब्रोकरेज चार्ज ना करे, यानी कि आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपका ब्रोकरेज चार्ज ना ले और उस कंपनी में आप थोड़ा थोड़ा करके निवेश करना शुरू करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगा, ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगेगा। अगर आप दिन का सौ रुपया, बीस रुपया, तीस रुपया भी कमाते हैं तो ये जो है पैसा जुड़ करके आपका शाम तक में जो है एक सौ, दो सौ रुपया आपका, तीन सौ, चार सौ रुपया आपका बेनिफिट हो जाएगा। तो आपके अगर जानकारी में अगर कोई कंपनी ऐसा है कि ब्रोकरेज चार्ज ना लेता हो तो आ, तो, तो ठीक है, और नहीं तो आप ZERODHA में अकाउंट खुलवा सकते हैं। ZERODHA में आपको वहाँ पे ट्रेडिंग करने का जीरो परसेंट चार्ज लगता है। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए अगर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आपको जीरो परसेंट का चार्ज लगेगा, वहाँ पे कोई भी चार्ज आपको देना नहीं पड़ेगा। तो फर्स्ट काम आपको ऐसा एक कंपनी में अकाउंट खुलना होगा। और दूसरा काम, आपको कोई भी आप ब्रांच का शेयर को खरीद रहे हैं तो आप किस ब्रांच का शेयर को खरीद रहे हैं, जैसे कि स्टेट बैंक का शेयर को खरीद रहे हैं कि टाइटन का शेयर खरीद रहे हैं, टाटा स्टील का शेयर खरीद रहे हैं, जो भी ब्रांड का आप शेयर को खरीद रहे हैं उसका काम को आप देखिए कि उसका काम क्या है। जब आप खरीदने जाएंगे तो आपको चार्ट पैटर्न दिखाया जाएगा। चार्ट पैटर्न में आप देख सकते हैं कि आने वाला समय में वो कंपनी ग्रोथ में कितना हाईएस्ट ग्रोथ में गया है और लोएस्ट प्राइस आप क्या चल रहा है, तो उस चीज़ को आप एनालिसिस कर सकते हैं। क्योंकि आपको जो है ना हाईएस्ट प्राइस में ख़रीदना नहीं है। जब कोई अच्छा कंपनी लो प्राइस में आपको मिल जाए तो वहाँ पे आपको शेयर खरीद लेना चाहिए। और कोई कंपनी जब अच्छा कंपनी है, अच्छा काम कर रहा है और उसका शेयर अच्छा खासा बढ़ रहा है, तो जब हाईएस्ट प्राइस से बहुत दूर है और थोड़ा सा लो से भी ज़्यादा बढ़ गया है तो उस समय भी आपको शेयर को खरीद लेना चाहिए, क्योंकि उस समय भी आपका बेनिफिट अच्छा खासा हो सकता है। और मैं बात करता हूँ यहाँ पे सब कोई गलती क्या करता है, जैसे कि जब हाईएस्ट प्राइस जाने लगता है ना तो उसका ग्राफ चार्ट को देखता नहीं है, इधर उधर जो है दिमाग लगाता है, देखता है कि अरे इसका तो शेयर बहुत बढ़ रहा है, ये शेयर जो आगे जा रहा है तो इसको हम फटाक से खरीदते हैं। और उसका जो है चार्ट पोजीशन देख करके पिछले दो साल तीन साल का चार्ट पोजीशन देख करके पता चलता है कि इसका हाईएस्ट प्राइस 500 तक गया है और 500 से ऊपर गया नहीं है। लेकिन वो बंदा क्या करता है, 500 पे जाके खरीदता है और जब धीरे धीरे जब नीचे आने लगता है तो लंबा टाइम नीचे आता है, तब जो है वो थक हार के परेशान होकर के दो तीन महीना अपना शेयर को रखता है और जो है शेयर को फिर घाटा लगा करके बेच देता है। तो ये आपको नहीं करना है। आपको करना क्या है कि आपको हाईएस्ट प्राइस में नहीं खरीदना है। आपको हाईएस्ट प्राइस में जब आप देखते हैं तो उसको वेट करना है, आपका सही प्राइस आपका क्या होता है वहां पे आपको वेट करना है। जैसे ही आपका ग्राफ नीचे आएगा तो ग्राफ नीचे आएगा तब भी आपको नहीं खरीदना है। जब देखते रहिए कि आप ग्राफ कितना नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, जब देखना है कि लास्ट पोजीशन में आ गया है, पूरा एकदम नीचे आ गया है और ग्राफ आप ऊपर जाने को रेडी है, तभी आपका समय होता है कोई भी शेयर को खरीदने का, कोई भी शेयर को बाय करने का। लेकिन दोस्तों शर्त ये रहेगा कि आप जो है जो कंपनी में शेयर खरीद रहे हैं उसका फंडामेंटल को आप पहले समझिए कि कंपनी क्यों गिरा, कंपनी क्यों उठ रहा है और कंपनी में काम क्या चल रहा है, जो कंपनी में हम खरीद रहे हैं शेयर वो आने वाला समय में वो कैसा ग्रोथ कर सकता है। ये सब चीज़ों को एनालिसिस करके जब आप शेयर खरीदते हैं तो आने वाला समय में आपका बहुत सारा प्रॉफिट होने का संभावना होता है। और तीसरा काम दोस्तों कि आप जब भी आप शेयर को खरीदे तो आप शुरुआत में छोटा छोटा शेयर खरीदिए। ऐसा नहीं कि आपको मिला पचास रुपये का शेयर और आप जो है हड़ाक से जो है एक हज़ार का एक हज़ार क्वांटिटी मार दिए, एक हज़ार क्वांटिटी खरीद लिए। आप स्टार्टिंग में आप छोटा छोटा शेयर को खरीदिए, दस बीस क्वांटिटी को खरीदिए और उसको बेचिए, फिर खरीदिए, फिर बेचिए, दो तीन बार इस तरह का करके देखिए आपको बेनिफिट हो रहा है, किस तरह आप कर काम कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अगर आपका दिमाग में वो काम अगर सूट करता है तो आप कीजिए, क्योंकि ये सब काम सबका दिमाग में सूट नहीं करता है। आपको कहाँ खरीदना है, कहाँ आपको बेचना है, इस चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको किस प्राइस में खरीदना है, किस प्राइस में बेचना है, क्योंकि यही एक कला है जो शेयर मार्केट आपको करोड़पति बना सकता है और रोडपति भी बना सकता है। तो दोस्तों अगर आप सही तरीके से ट्रेडिंग करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि हम इसी तरह का वीडियो और लेकर आए और आपको हम लाइव डेमो में बताएं कि कौन कंपनी अच्छा है, कौन कंपनी खराब है, और लाइव आपको हम चार्ट पैटर्न से पूरा आपको समझाए, बताए, पढ़ाए, तो आपको कैसा रहेगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आपके लिए अगर ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाला वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो फिर मैं मिलता हूँ कोई नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।